Government of India ने कई राज्यों में डिजीटल राशन कार्ट की सुवीदा चालू कर दिया यानि कि अब आप घर बैटी ओनलाइन डिजीटल राशन कार्ट के लिए एपलाई कर सकते हैं एक बार आपका डिजीटल राशन कार्ट बन जाता है तो आप उसको तुरंती प्रिंट कर सकते हैं कहलीजे डाउनलोड कर सकते हैं डिजीटल राशन कार्ट, पैन कार्ट, आधर कार्ट की तरह होता है, यानि कि आप उसको आसानी से अपनी पॉकेट में केरी करके रख सकते हैं, वो बिलकुल एक पीविसी कार्ट की तरह होता है, तो अगर आप भी डिजीटल राशन कार्ट के लिए ओनलाइन अपलाई करना चाते हैं तो इस वीडियो को completely end the watch करते रहिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like and subscribe भी कीजिए और आपके मन में कोई confusion या question हो तो हम उससे comment करके पूस सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह सबसे पहले आपको search करना है NFS से नमर फर्च पर website आएगी उस पर click करना है तो आप इसकी officially website पर पहुँच जाएंगे यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का interface आएगा आपको ration card को option मिलेगा इस पर click करना है दूसरी नमर पर आपको option मिलता है ration card details on state portals इस पर आपको click करना है तो आपके सामने इंडिया में जितनी state होंगी वो सब शरू होने लगेंगी तो जो भी आपकी state हो यहाँ से आगर आपको slack कर लेना है जैसे कि हम यहाँ पर किसी भी एक state पर click कर लेते हैं तो जैसे ही आप state पर click करेंगे आपके सामने इस तरीके का pop-up आएगा आपको okay पर click करना है तो आप इस तरीके से अपनी state वाले portal पर पहुंच जाएंगे यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे scroll करके आना है यहाँ पर आपको option मिल जाता है special service का यही पर आपको एक option मिलेगा apply for new Russian card का इस पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको दो option आएंगे आप के सामने for new applicant और for existing applicant तो आपको for new applicant पर click करना है इस तरीके का page आएगा यहाँ पर आकर आपको अपना mobile number डालना है get OTP पर click करना है आपकी mobile number पर OTP send के जाएगा उस OTP को यहाँ पर डालना है proceed पर click करना है अब आपके सामने इस तरीके का page आज आएगा यहाँ पर आपको चार step में online apply गनना है राशन कार्ड के लिए तो पहला step है यहाँ पर आप से question पूछ रहा है कि आपकी किसी family member के पास या आपके पास कोई और राशन कार्ड तो रही है तो आपको no पर click करना है उसके बाद आप से पूछ रहा है कि आप राशन कार्ड गल्ला लेने के लिए यानि राशन लेने के लिए बना रहे हैं या फिर अपने identity purpose के लिए तो यहाँ पर आपको इसको अपने इस्ताथ कर लेना है जैसे कि हम राशन लेने के लिए बना रहे हैं तो हम पहले option पर click कर देते हैं उसके बाद आप से पूछ रहा है आप रूड एरिया या अरबन अगर आप वर्विह सरी को फैम्ली में किसी के पास two-wheeler four wheeler तो नहीं है अगर नहीं है तो आपको इस तरीके से इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है तो जो जो आप से पूछ रहा है उस बॉक्स पर आपको इस तरीके से क्लिक कर देना है आपको अपने हसाफ से इसको स्लैक कर लेना है इसके बाद यहां पर जो जो पूछ रहा है आपको करना है next पर क्लिक करना है तो आपके सामने दूसरे स्टेप वाले पेज़ पर आप पहुंच जाएंगे यहां पर आने के बाद आपको अपना एड्रेस पूरा फिल करना होगा तो सबसे पहले आपको अपनी डिस्टेक्ट चूस कर लेनी है फिर यहां पर आकर आपको अपना ब्लॉक चूस करना है यहां पर आपको अपनी पंचाय चूस करनी है फिर यहां पर आपको अपने एरिये का पिन कोड डालना है यहां पर अपना पूरा एड्रेस डालना है जो भी आपका पूरा एड्रेस हो यहां से आकर आपको अपना पॉलिस स्टेशन चूस करना है फिर यहां पर अप इसके से पाद पर इसके बास फे पर क्लिक करना है उसके बाद बसक्तरों क्लिक करते हैं तरिए आफ बास बस रा मी जाता है औώ है एक weapon मिल जाता है तो क्रफित तरी क्लिक करना है के लिए भी आपको यहां से शॉप चूस कर लेनी है उसके बाद आपको नीचे आना है यहां पर आपको head of family की details देनी है तो सबसे पहले यहां पर head of family का first name डलेगा यहां पर last name उसके बाद यहां पर head of family के father या mother का नाम डलेगा फिर यहां पर उसका gender choose होगा कि वो female है यहां से उनकी category choose होगी तो अगर उनमें कोई disability है तो यहां पर disabled पर click कर देना है या फिर उनमें कोई भी disabilities नहीं है तो आपको none of above पर click कर देना है उसके बाद यहां पर उनक पर calendar पर click करना है और उनकी date of birth select कर लेनी है पिर यहां पर उनका आधान नमबर डालेगा आधान नमबर डालने के बाद यहां पर आपको next पर click करना है तो इस तरीके से आपके सामने आपकी पूरी details आ जाएगी जो जो आपना फिल किया होगा यहां पर आने के बाद आपको यहां पर एक box दिखेगा इस पर click करना है उसके बाद proceed का option लेगा इस पर click कर देना है प्रोसीड पर click करती आपके सामने इस तरीकी का page आएगा तो यहां पर आने के बाद आपको आधार काड अपलोड करना है तो आपको जो है वो upload हो जाएगा अब आप से यह पूछ रहा ह आपको झालते हैं वह पर डाला तो आपके आध्रा काड्स केम तो पर किल्क करने के City दरहे हैं चाई हैगा उसके बाद नेक्ट पर आपको किलिक करे राएक इस तरीकप पेज़ आएगा यहाँ पर आपको क्लिक करना है इस box पर और get OTP पर क्लिक कर देना है तो आपकी mobile number पर OTP send किया जाएगा उसके बाद उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है submit OTP पर आपको क्लिक कर देना है जैसे ही आप submit OTP पर क्लिक करेंगे तो step 4 पर आप पहुच जाएंगे और वहाँ पर आकर आपको submit का option मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है submit पर क्लिक करते ही आपकी जो राशन कार्ट की application है अपलाई करना है कि वो submit हो जाएगी उसके बाद आपका 4 से 5 दिन के अंदर या कह लीजिए 10 से 15 दिन के अंदर आपका राशन कार्ट बन जाएगा और आपका एक बार राशन कार्ट बन जाता है तो आप उसको तुनंती डाउनलोड कर सकते हैं अब राशन कार्ट डाउनलोड करना के लिए आपको इस website के home page पर आ जाना है यहाँ पर आपको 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 आ तरीके से आपका राशन कार्ड आपके सामने शो हो जाएगा यहीं से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो यहां पर देखें इस राशन कार्ड पर आपकी डिटेल्स लिखी होगी आपके फैमली मेंबर्स की डिटेल्स लिखी होगी और इस तरीके का यह राशन कार्ड होगा तो दोस्तों इस तरीके से आप online national guard के लिए apply कर सकते हैं और उसको download भी कर सकते हैं उमीद है आपको वीडियो जबू पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like and subscribe कीजिए और आपके मन में कोई confusion या question हो तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं